bihar vidhan parishad के सदस्यों को लेकर एक चौंकाने वाली रिपोर्ट सामने आई है। रिपोर्ट में बताया गया है कि सदन के 90 प्रतिशत सदस्य करोड़पति हैं, वहीं तिरसठ प्रतिशत सदस्यों पर आपराधिक मामले चल रहे हैं। चुनाव सुधार के लिए काम करने वाली संस्था एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स यानी एडीआर के अनुसार करीब 33 प्रतिशत सदस्यों पर गंभीर आपराधिक केस दर्ज किए गए हैं। गंभीर आपराधिक मामलों में हत्या के प्रयास जैसे आरोप भी शामिल हैं। एडीआर के बिहार प्रमुख राजीव कुमार ने ये रिपोर्ट सोमवार को जारी की, जिसमें 75 सदस्यीय विधानपरिषद के 60 सदस्यों का सर्वेक्षण किया गया। निर्वाचन के पहले प्रत्याशी के रूप में दिए गए शपथ पत्र को रिपोर्ट का आधार बताया गया है। चुनाव के समय दाखिल शपथ पत्र के आधार पर यह रिपोर्ट तैयार की गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि 60 सदस्यों में से 38 सदस्यों ने अपने शपथ पत्र में खुद को आपराधिक मामले का आरोपी बताया है। इनमें से 20 ने गंभीर अपराध की बात कही है। 9 सदस्य ऐसे हैं जिन पर हत्या के प्रयास के आरोप हैं और दो सदस्यों के विरुद्ध हत्या जैसे मामले चल रहे हैं। दो के खिलाफ महिला अत्याचार के आरोप भी हैं। एडीआर की रिपोर्ट इस बात की गवाह है कि सबसे ज्यादा बीजेपी सदस्यों के खिलाफ आपराधिक केस दर्ज हैं। सर्वे में शामिल बीजेपी के 16 सदस्यों में से 11 के खिलाफ आपराधिक केस दर्ज हैं। राजद के 14 में से 10 और जनता दल यूनाइटेड के 18 सदस्यों में से 8 सदस्य किसी न किसी तरह के आपराधिक मामले के आरोपी हैं। कांग्रेस के 4 में से 3 और भाकपा के 2 सदस्य भी आरोपी हैं। गंभीर अपराध के मामलों में बीजेपी और राजद के 5-5 जबकि जदयू के 7 सदस्य आरोपी हैं। एडीआर की रिपोर्ट में चौंकाने वाली बात यह है कि सदन के 90 प्रतिशत सदस्य करोड़पति हैं। स्थानीय प्राधिकार से चुनकर आए सभी 24 सदस्य इस ग्रुप में आते हैं। विधानपरिषद के सभी 75 सदस्यों की बात करें तो उनकी औसत संपत्ति 33 करोड़ सत्तासी लाख रुपए है। सबसे ज्यादा पैसा बिहार विधानपरिषद के निर्दलीय सदस्य सच्चिदानंद राय के पास बताया गया है। उनकी चल अचल संपत्ति 1108 करोड़ रुपए की है। दूसरे और तीसरे नंबर पर बिहार के राजीव कुमार और अशोक अग्रवाल का नाम है। राजद की मुन्नी देवी बिहार विधानपरिषद के सदस्य हैं, जिनके पास सिर्फ 29 लाख रुपए की संपत्ति है और इन सदस्यों से आदर्श के ऊंचे मानकों को मानने की उम्मीद की जाती है। ऐसे में इस रिपोर्ट के आंकड़े कई बड़े सवाल खड़े कर रहे हैं।